नमस्कार दोस्तों JRB Solution में एक बार फिर आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम पढ़ेंगे दो टाइप के प्रश्न। दोस्तों आज आज मैं पढ़ेंगे दोस्तों कोडिंग डिकोडिंग। अब दो कोडिंग डिकोडिंग दोस्तों आपको सबसे ज़्यादा टफ इसलिए लगती है क्योंकि आपको वर्णमाला क्रम नहीं याद रहता है। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम देखेंगे आपको वर्णमाला क्रम हो याद होना हो आपसे क्वेश्चन ज़रूर बनेंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में आप अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों हम इसी प्रकार से करेंगे कि कैसे कैसे आप बगैर वर्णमाला क्रम के, बगैर अंग्रेजी जो वर्णमाला है उस क्रम के आप क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। और दोस्तों वो भी बताऊंगा कि कैसे वर्णमाला क्रम से हम इजी से और सरलता से क्वेश्चन कर सकते हैं। उसके बगैर भी हम सही तरीके से और इजी तरीके से और जल्दी से जल्दी क्वेश्चन सॉल्व कैसे करेंगे। तो दोस्तों आज इसी टॉपिक पर हम चर्चा करेंगे और हमारे पास से दोस्तों ये ढेर सारे क्वेश्चन तो ये सॉल्व करेंगे। तो दोस्तों बने रहिए, देखते रहिए JRB Solution और पढ़ते रहिए, घर पर रहिए। दोस्तों लॉकडाउन लगा हुआ है। तो दोस्तों आज का पहला जो क्वेश्चन है उस पर चलते हैं, उसको देखते हैं वो क्या कहता है। ठीक है दोस्तों, हमारा जो पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है हमारा कि यदि यदि custom C U S T O M और U C T S M O लिखा जाता है तो P A P A R E N T को कैसे लिखा जाएगा। दोस्तों इस प्रकार को हम इस प्रकार हम कैसे करेंगे। तो दोस्तों ये तो इजी क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को हम सिंपली करेंगे। दोस्तों अगर हम ध्यान से देखेंगे कि सी यू और यहाँ पर क्या है यू सी और यहाँ पर क्या है एस टी एस टी और यहाँ पर क्या है एस टी। दोस्तों इस प्रकार के क्वेश्चन में आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। हम दो तरीके से कर सकते हैं। अगर हम इजीली देखें तो यहाँ पर जो देख सकते हैं कि दो दो वर्ड यहाँ पे हमें दिख रहे हैं दोस्तों कि जो दो दो शब्द है सी यू और एस टी ओ एम, तो दो दो शब्द है जो दो दो शब्द यहाँ पर चेंज हुए हैं। जैसे यहाँ पर सी यू सी और यू है, यहाँ पर क्या कर दिया यू और सी कर दिया, यहाँ पर एस और टी है, यहाँ पर टी एस कर दिया, यहाँ पर ओ एम है, यहाँ पर एम ओ कर दिया। ठीक है, इस प्रकार हम यहाँ पर देखेंगे सी यू को क्या कर दिया यू सी कर दिया। ठीक है, फिर यहाँ पर एस टी को क्या कर दिया, यहाँ पर टी ओ कर दिया। ठीक है, सॉरी टी एस कर दिया, तो क्या कर दिया यहाँ पर टी एस कर दिया। और फिर यहाँ पर ओ एम को क्या कर दिया, तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि ओ एम को क्या कर दिया है, तो एम ओ कर दिया है। ठीक है, तो हम इस प्रकार से क्वेश्चन दोस्तों निकाल सकते हैं। ये हमारा जो ये वाला क्वेश्चन था इस प्रकार से ये कैसे बन गया, तो ये बन गया। ठीक है, इजी तरीके से बन गया है। ठीक है, तो हम इसी प्रकार को पैटर्न को निकालेंगे। अगर हम दो दो इंटर के इंटरचेंज कर दे दो दो को पैटर्न, तो दोस्तों इस प्रकार से भी हमारा आंसर कैसे निकलेगा। तो जो दोस्तों यहाँ पर क्या है पी ए, तो हमने ए पी कर दिया। ठीक है, और यहाँ पर क्या है दूसरा ई आर है, दो दो शब्द को लेना है दोस्तों, तो हमने पी ए को लिया तो ए पी कर दिया, और ई आर को लेंगे, सॉरी आर ई को लेंगे तो ई आर कर देंगे। ठीक है, आर ई को लेंगे तो ई आर कर देंगे, एन टी को लेंगे तो टी एन कर देंगे। तो दोस्तों हमारा जो question number option number D हमें दिख रहा है कि A P E R T N इस प्रकार से हमारा एक क्वेश्चन निकल आएगा। दोस्तों इसकी एक विधि और है जो आपको दी दी रहती है। अगर आप ये ऐसा ना देख पाओ तो आप, आप ऐसा भी कर सकते हो C U S T O M, ठीक है। अब आप इसको देखोगे कि यहाँ पर क्या करोगे, C U C T S M O, तो इस प्रकार से भी देख सकते हो कि ये यहाँ पर आ रहा है और ये यहाँ पर आ रहा है, ये यहाँ पर, ये यहाँ पर आ रहा है, ठीक है, और ये यहाँ पर, ये यहाँ पर आ रहा है और ये यहाँ पर आ रहा है। तो दोस्तों बात वही बन जाएगी जैसा जैसा कि बुक में दिया रहता है। तो सॉल्यूशन दोस्तों इस प्रकार से निकालो चाहे इस प्रकार से निकालो, ये ये जो मैंने पहले वाला तरीका बताया था वो इजी पड़ेगा, वो आपको देखकर ही समझ आ जाएगा, तो आप इसको आंसर लगा सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों इसमें भी यही आंसर आएगा और इसमें भी यही सेम आंसर आने वाला है। दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा कहता है कि यदि किसी सांकेतिक भाषा में P P I L O T को M F I L Q लिखा जाता है तो T R A I N कैसे कैसे लिखा जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले हम इसको कैसे करेंगे, तो इसको करेंगे दो प्रकार से। पहले प्रकार में आपको बता देता हूँ कि जनरली जो अगर आपको अंग्रेजी वर्णमाला याद नहीं है, मतलब अंग्रेजी वर्णमाला का क्रम, क्रम क्या होता है दोस्तों, ए ए पहले स्थान पर है, बी दूसरे स्थान पर है, सी तीसरे स्थान पर है, डी चौथे स्थान पर है, ए है क्रम, ठीक है। इस प्रकार जाता है दोस्तों जेड, जेड आता है छब्बीसवें नंबर पर, ठीक है। ये क्रम होता है। अगर ये आपको ये नंबर याद नहीं है तो हम इसको किस प्रकार करेंगे ये बताता हूँ, ठीक है। हम क्या करेंगे दोस्तों, सबसे पहले करेंगे पी एल, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, पी को लिखेंगे, ठीक है, और यहाँ पर लेंगे एम। अब आपको सोचना है कि पी के बाद एम कैसे आया। अब आप थोड़ा सा सोच सकते हो कि पी के बाद एम कैसे आया। तो अगर हम यहाँ पर लिखें पी, पी के, अगर हम यहाँ पर एम लेते हैं, पीछे वाला शब्द लेते हैं, क्योंकि हमें जहाँ से इजी पड़े ना लिखना, वहाँ से आप शब्द ले सकते हो। यहाँ पर लेंगे हम एम, एम आ जाएगा, एम के बाद आता है एन, एन के बाद आता है ओ, ओ के बाद आता है पी। तो दो, दोस्तों यहाँ से तीसरा वर्ड पड़ रहा है, हमें दिख रहा है कि पी के बाद तीसरा वर्ड है, तो यहाँ पर अगर पी में से माइनस तीन कर देंगे तो हमारा क्या आ जाएगा दोस्तों, हमारा आ जाएगा एम, ठीक है, ठीक है, यहाँ पर तीन ही माइनस हो रहा है, तो पी में से तीसरा वर्ड मतलब तीन कम कर देंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, एम आ जाएगा। तो दोस्तों हम यहाँ पर क्या करेंगे, आ, इसको हटा देंगे और यहाँ पर क्या करेंगे, माइनस तीन करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा एम। तो देखो, तो दोस्तों इस प्रकार से यहाँ पर एम आ गया और यहाँ पर क्या है, आई और एफ। तो इस प्रकार से हम क्या करेंगे, आई कर लेंगे और एफ को भी करेंगे। अब एफ के बाद क्या आ जाता है दोस्तों, एफ, जी एच और आई। तो हम देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर भी तीन माइनस हो रहा है, क्योंकि आई के बाद यहाँ से यहाँ तक क्या हो रही है हमारी जो वर्णमाला जा रही है वो आगे जा रही है, तो यहाँ पर माइनस तीन आ रहा है, तो यहाँ पर माइनस तीन आ रहा है, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा दोस्तों, तो यहाँ पर भी दोस्तों इसी प्रकार हम देख सकते हैं कि यहाँ पर क्या आ रहा है, यहाँ पर भी माइनस तीन आ रहा है, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, एफ आ जाएगा। यहाँ से देख सकते हैं दोस्तों कि एल है, यहाँ पर है ओ, ठीक है, सॉरी यहाँ पर एल है, ठीक है, इसके बाद क्या है, एल है, तो हम यहाँ पर क्या क्या करेंगे, एल है, तीसरा शब्द एल है और यहाँ पर है आई, तो हम क्या करेंगे, आई करेंगे, आई के बाद क्या आ जाएगा दोस्तों, जे आ जाएगा, के आ जाएगा और एल आ जाएगा, आई जे के एल, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है दोस्तों, तीसरा वर्ड, यहाँ पर भी हमें दिख रहा है कि तीसरा वर्ड है, तो माइनस तीन। इसी प्रकार का क्रम आगे भी हमें दिखाई दे रहा है दोस्तों। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, इसी प्रकार से हमें यहाँ पे आ जाए, आई आ जाएगा, माइनस तीन कर लेंगे, यहाँ पर एल है और यहाँ पर ओ है, तो यहाँ पर भी देख, देखते हैं दोस्तों एल एम एन ओ, तो ये तीसरा वर्ड क्या आ जाएगा दोस्तों, यहाँ पर हम देख सकते हैं कि यहाँ पर ओ के बाद क्या आ जाएगा, एल आ जाएगा। यहाँ पर भी हम देख सकते हैं टी और क्यू दिए दिए गए हैं दोस्तों, तो हम क्या करेंगे, यहाँ टी करेंगे और क्यू के बाद तो टी के बाद तो दोस्तों क्यू से करेंगे, क्यू आर एस टी, क्योंकि हमें एक क्रम में लिखने में आसानी हो रही है इसलिए हम यहाँ पर क्यू आर एस टी को कर रहे हैं। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, माइनस तीन। तो यहाँ पर भी हम देख सकते हैं दोस्तों पूरी सीरीज में हम माइनस तीन माइनस तीन कम किया गया है, ठीक है। तो इस प्रकार से क्या करेंगे दोस्तों, इस प्रकार से हम इसको लेंगे और इसमें भी क्या करेंगे, टी है और टी में से हम क्या करेंगे, माइनस माइनस तीन करना है, तो हम क्या करेंगे, टी के तीन पहले से हम लिखेंगे, क्या लिखेंगे, तो हम जैसे टी के तीन पहले से हम कैसे लिखेंगे, तो हमें याद है कि यहाँ पर लिखेंगे क्यू आर एस टी, तो ये कहाँ से लिखा, अब भी हमने यहाँ पर देखा कि इसका जो तीन माइनस होता है ऐसे होता है, तो हम क्या करेंगे, टी का क्यू तीन जो माइनस करेंगे, टी में से तीन माइनस कर देंगे तो क्या आ जाएगा दोस्तों, क्यू आ जाएगा, ठीक है। अगर आपको नहीं बनता इसलिए मैं इस प्रकार से बता रहा हूँ, ठीक है, नहीं तो इसकी एक और विधि है, बिल्कुल सिंपल है। तो दोस्तों यहाँ पर क्या आ जाएगा, क्यू आ जाएगा। अब क्यू आ जाएगा, यहाँ पर आ गया, यहाँ पर हमारा आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों, यहाँ पर क्यू आ गया। यहाँ के बाद हम आर देख लेते हैं, तो आर से आर के पहले, आर के पहले तीसरा वर्ड क्या आ जाएगा दोस्तों, तो अगर हम यहाँ से करें कि ओ पी क्यू और आर, ठीक है, अगर हम आर से ही स्टार्ट करें, पीछे स्टार्ट करते हैं, तो इस प्रकार से हम करेंगे कि यहाँ पर देखो आर आ जाएगा, आर के बाद क्या आ जाता है दोस्तों, क्यू आता है, क्यू के बाद क्या आता है दोस्तों, पी आता है, और पी के बाद क्या आता है, ओ आता है, ठीक है। तो आर का तीसरा वर्ड क्या आ जाएगा, तो माइनस तीन करेंगे आर में से भी, क्योंकि यहाँ पर भी हर एक हर एक वर्ड में माइनस तीन माइनस तीन किया गया है, तो हम यहाँ पर भी माइनस तीन करेंगे तो हमारा ओ आ जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से हमारा ओ आ जाएगा।
ठीक है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पर क्या करेंगे, आर करेंगे और आर में से माइनस तीन कर देंगे तो ओ आ जाएगा। अब यहाँ पर हमें ए है, अब यहाँ पर अब सबको, सभी लोगों को क्या होता है, कंफ्यूज हो जाते हैं कि ए का हम माइनस तीन कैसे करेंगे। तो दोस्तों ए के बाद क्या आता है, जेड, ठीक है। हमें जो यहाँ पर जो संख्या चलाना है वो मतलब इस राउंड में भी चला सकते हैं। ए के बाद वो जेड है और जेड के बाद ए चालू हो सकता है, ए के बाद जेड चालू भी हो सकता है। इस प्रकार के काफ़ी क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो याद रखना दोस्तों, इस इस पैटर्न को भी याद रखना। तो ए के बाद क्या है, जेड, जेड के बाद है बाई, बाई के बाद है एक्स। तो हमारा यहाँ पर तीसरा वर्ड क्या आ जाएगा, तो हमारा यहाँ पर ए के बाद जो तीसरा वर्ड आ जाएगा वो एक्स आ जाएगा, ठीक है। तो हम यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, ऑप्शन में भी हमें देखना है कि ओ क्यू ओ एक्स, तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर दिख रहा है दोस्तों, यहाँ पर क्यू ओ एक्स सिर्फ एक ही वर्ड में दिख रहा है, एक ही आंसर में दिख रहा है, तो हमारा ऑप्शन नंबर ए ही आ जाएगा, क्योंकि तीसरे नंबर पर एक्स यहाँ पर भी है, लेकिन यहाँ पर क्या है, ओ नहीं है, इसलिए हमारा आंसर यही आने वाला है, ठीक है। और इसके बाद देख लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर और मैचिंग नहीं कर रहा है ऑप्शन, इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर ए आ जाएगा। यहाँ पर आई बी देख लेते हैं, तो दोस्तों आई है, आई के बाद जो आता है, आई के पहले तो क्या आ जाता है, एच आ जाता है, एच के पहले क्या क्या आ जाता है, जी आता है, जी के पहले क्या आ जाता है, एफ आ जाता है। तो हमारा ऑप्शन नंबर यहाँ पर एक्स आ जाएगा और यहाँ पर एफ आ जाएगा, ठीक है। और एक और बचा है एन। दोस्तों एन के एन के पहले हम देखेंगे अगर यहाँ पर, तो एन के पहले हमारा क्या आ जाएगा, तो हम इसको भी देख लेते हैं दोस्तों कि इसको हटा देते हैं और इसको देख लेते हैं दोस्तों एन के पहले क्या आ जाएगा, क्योंकि हमने एफ तक तो निकाल लिए और एन है, एन के पहले एम आ जाएगा, एम के पहले क्या आ जाएगा, एल आ जाएगा और एल के पहले आता है के। तो दोस्तों इस प्रकार से हमारा ये आंसर निकल आ गया, क्यू ओ एक्स एफ और के, ये हमारा आंसर निकल आया। हम इस प्रकार से निकाल सकते हैं। तो दोस्तों ये तो हो गई एक मेथड, जो आप अगर आप इसमें भी आ, बहुत सारे क्वेश्चन करोगे तो आप एक से एक मिनट से पहले भी मुश्किल से पंद्रह या बीस सेकेंड में इस क्वेश्चन को हल कर सकते हो, ठीक है। और एक पैटर्न मैं आपको बता देता हूँ, इसी का है, इजी है। अगर आपको वर्ण क्रम आता है तो आप कर सकते हो। आपको पता है कि पी कितने स्थान पर आता है, तो मैं बता दूँ पी आता है आ, कितने स्थान पर आता है, सोलहवें नंबर पर। मैं यहाँ पर आपको लिख के बता देता हूँ, ये पी है, ठीक है, पी I L O T. और यहाँ पर आप याद रखना कि पी आता है सोलहवें नंबर पर, आई कितने नंबर पर आता है, तो याद रखना दोस्तों आई आता है नौवें नंबर पर और एल आता है बारहवें नंबर पर, ओ ओ कितने नंबर पर आता है, तो याद रखना दोस्तों जो ओ आता है वो पंद्रहवें नंबर पर आता है और टी आता है वो बीसवें नंबर पर आता है, ठीक है।
ये है इनके पैटर्न, एक प्रकार अच्छे से लिख लेते हैं। पी पी आता है सोलहवें नंबर पर, और यहाँ पर क्या है, आई नौ और एल आता है बारहवें नंबर पर, और यहाँ पर ओ आता है जो आता है पंद्रहवें नंबर पर, टी आता है वो आता है बीसवें नंबर पर। आपको इसमें से माइनस तीन तीन करना है। आपको पता है कि यहाँ पर एम जो है, और याद रखना दोस्तों यहाँ पर सोलह नौ और ये क्या है एल बारह और ये क्या है ओ पंद्रह और ये है बीस, ठीक है। और यहाँ पर एम आता है, एम याद रखना दोस्तों कि एम कौन से स्थान पर आता है, तो एम आता है हमारा तेरहवें स्थान पर। और याद रखना एफ कौन से स्थान पर आता है दोस्तों, याद रखना कि एफ आता है छठवें स्थान पर। और यहाँ पर आई दिया है, जो आई आता है नौवें स्थान पर, और यहाँ पर एल दिया है, और एल कितने स्थान पर आता है, तो एल आता है बारह, और क्यू है जो क्यू आता है वो आता है सत्रहवें स्थान पर। अब हम यहाँ पर देख सकते हैं कि सब में तीन तीन माइनस हो रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर अगर तीन तीन माइनस हो रहे हैं तो हमें डेफिनेटली यहाँ पर भी तीन तीन माइनस करने पड़ेंगे। तो टी आता है बीसवें नंबर पर, बीस में से माइनस तीन करेंगे तो हमारा क्यू आ जाएगा, ठीक है। माइनस तीन करेंगे और माइनस यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर बीस में बीस में से माइनस तीन करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा सत्रह, और सत्रह अभी हमने पढ़ा है कि क्यू स्थान पर आता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्यू आ जाएगा। यहाँ पर आर है तो आर का नंबर होता है, मैं आपको बता दूँ अठारह, और अठारह में माइनस जब तीन करेंगे तो क्या आ जाएगा दोस्तों, तो वो आ जाएगा पंद्रह, और पंद्रहवें स्थान पर होता है ओ, और यहाँ पर होता है दोस्तों मैं आपको बता दूँ ए, तो ए आता है वन, और वन में से माइनस तीन करेंगे तो वो क्या आ जाएगा चौबीस, ठीक है, क्योंकि वो पीछे से स्टार्ट हो रहा है तो इसलिए ए होता है चौबीसवें स्थान पर, वनवें स्थान पर, और और इसमें से माइनस तीन करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा दोस्तों चौबीस आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर क्या करेंगे, एन है, अब एन कितने स्थान पर होता है, तो दोस्तों एन को चौदहवें स्थान पर होता है, और एन में से मतलब चौदह में से अगर हम माइनस तीन कर देते हैं तो हमारा वो क्या आ जाएगा दोस्तों, तो वो आ जाएगा हमारा मान माइनस तीन, एन में से माइनस तीन जो करेंगे तो वो आ जाएगा हमारा के, तो के कितने स्थान पर होता है ग्यारह, ग्यारह आ जाएगा तो ग्यारह होता है के के स्थान पर। इस प्रकार से हम इजी क्वेश्चन अपने बगैर कॉपी पेन उठाए क्वेश्चन कर सकते हैं रीजनिंग के, ठीक है। तो दोस्तों आई होप आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो, अच्छा लग रहा हो, अगर आपको समझ आ रहा हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। चलते दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्यों, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी किसी कोड को व्यवस्थित करने पर ए पी पी एल ई का code E T T P I है तो D E L E L H I Delhi का कोड क्या होगा। तो दोस्तों सबसे पहले हमें क्या देखना है कि ए के बाद क्या आया है, ठीक है, ए के ए के ए के बाद, ठीक है, तो ए के बाद देखो ए बी सी डी और ई, ठीक है। यहाँ पर क्या है दोस्तों, यहाँ पर चौथा वर्ड प्लस हो रहा है, ठीक है, याद रखना। यहाँ पर कितना वर्ड हो रहा है, ए के बाद आ रहा है डी, तो यहाँ पर हो रहा है चौथा वर्ड प्लस हो रहा है, ठीक है, क्योंकि ये आ रहा है ए के बाद डी तभी तो आया, ए के बाद जो ई आया है वो तभी आया है, ठीक है। तो यहाँ पर चौथा वर्ड हमने प्लस कर दिया, चौथा वर्ड क्या करेंगे हम प्लस कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पर देख लेते हैं पी, पी के बाद क्या आ रहा है दोस्तों, तो तो दोस्तों यहाँ पर यहाँ पर एक तो आगे आ गया और एक आ गया, पी के बाद क्या आ जाता है तो दोस्तों P Q R S T, यहाँ पर भी देख सकते हैं दोस्तों चार वर्ड, मतलब पी में चार प्लस हो रहे हैं, ठीक है। अब चार प्लस हो रहा है, यहाँ पर भी दोस्तों देखते हैं कि चार, तो ये पी है तो इसमें भी टी आया तो यहाँ पर भी चार प्लस हुए, यहाँ पर एल है तो एल के बाद चार जोड़ देंगे तो यहाँ पर भी कितना आया दोस्तों एल, तो मतलब यहाँ पर भी चार प्लस हुए और आई में भी चार प्लस हो रहा है, ठीक है। हम सभी में देख लेंगे तो सभी में देखते हैं, अगर ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर चार पूरे इस, इस पार्ट, इस वर्ड को इस वर्ड में कन्वर्ट करने के लिए कोड बनाया जाता है, तो इसमें चार प्लस ऐड करते हैं, ठीक है। तो इसी प्रकार से हम क्या करेंगे, डी है तो डी है तो डी में हम चार प्लस ऐड कर देंगे, तो डी के बाद क्या आ जाता है दोस्तों, ई एफ जी और एच। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा आंसर क्या आ जाएगा, पहला जो वर्ड बन जाएगा वो बन जाएगा एच, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर हम अगर हम ध्यान से देखें तो हमारा पहला वर्ड एच बन जाता है, और अगर हम ऑप्शन में ध्यान से देखें तो यहाँ पर पहले नंबर एच वाला एक ही है, तो हमारा ये आंसर यहीं पे हमें पता चल जाता है कि हमारा ऑप्शन नंबर ये है। हमारे पास चूंकि ज़्यादा टाइम नहीं होता है परीक्षा एग्जाम में, इसलिए हम इस प्रकार से क्वेश्चन कर सकते हैं। हमारा option number C is the right answer आ जाएगा, क्योंकि एच हमारा यहाँ पर आ रहा है। अगर हम आ, सही देखना हो अगर आपको तो इसको भी सॉल्व कर सकते हो। ई के बाद चौथा वर्ड देख लेंगे, तो ई के बाद अगर चौथा वर्ड देखेंगे तो ई के बाद क्या आ जाता है दोस्तों, E F G H I, तो जी एच आई आ जाएगा, तो ये भी चौथा वर्ड ही आएगा। तो चार प्लस करेंगे ई में तो क्या आ जाएगा दोस्तों, आई आ जाएगा, ठीक है। एल में अगर आप ए एल है और एल में अगर आप चार प्लस कर दोगे, अब मैं आपको वो वर्ड बता देता हूँ कि इसको कैसे करेंगे। एल आता है बारहवें स्थान पर, ठीक है, याद रखना एल आता है बारह में, बारहवें स्थान पर, एल प्लस चार करोगे तो ये आ जाता है सोलहवें, सोलह, तो एल प्लस चार सोलह, और सो सोलह कितने स्थान पर आता है दोस्तों, सोलह किसका नंबर है, तो सोलह नंबर है पी का, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, पी आ जाएगा, तो ये पी आ गया। यहाँ पर क्या करेंगे, एच, तो दोस्तों याद रखना एच है आठवें स्थान पर, ठीक है? एच आता है आठवें स्थान पर और इसमें चार प्लस ऐड कर देंगे तो क्या आ जाएगा? आठ और चार बारह आ जाता है। बारह कितने कितने स्थान पे हमने अभी देखा कि एल भी स्थान पर होता है तो बारह होता है एल का स्थान, ठीक है? बारहवें स्थान पर एल होता है तो यहाँ पर क्या आ जाएगा दोस्तों? एल आ गया। और यहाँ पर क्या करेंगे? आई है तो आई में क्या क्या कर देंगे? चार प्लस कर देंगे और आई आता है नौवें स्थान पर तो यहाँ पर चार प्लस करेंगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा दोस्तों? तेरह आ जाएगा। तो तेरह, तेरहवें स्थान पर होता है एम तो यहाँ पर एम आ गया। तो दोस्तों इस प्रकार से हमें दोनों पैटर्न दोस्तों मैंने आपको बता दिए हैं। तो आई होप आपको क्वेश्चन वीडियो अच्छा लगा होगा। चलते दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। इसमें दिए गया है दोस्तों कि हम इसको किस प्रकार करेंगे। एल ई वी ई एल ठीक है? Level M M F W F M दिया गया है तो हमें इसको किस प्रकार से निकालना है, ठीक है? तो दोस्तों यहाँ पर हम देख सकते हैं कि यहाँ पर एल है और यहाँ पर एम है, यहाँ पर ई है और यहाँ पर एफ है, यहाँ पर वी है और यहाँ पर एफ। अगर हम ध्यान से देखें तो हमें यहाँ पर एक प्लस नज़र आ रहा है, ठीक है? एक एक प्लस, यहाँ पर एक प्लस, यहाँ पर भी एक प्लस, यानी इसमें सब में एक एक प्लस आगे का वर्ड है वो नज़र आ रहा है हमें, ठीक है? तो हम इसको किस प्रकार से करेंगे? तो दोस्तों हमें अगर एक एक प्लस नज़र ही आ रहा है तो हमें इसमें कॉमन मतलब ज़्यादा कॉमन सेंस लगाने की ज़रूरत ही नहीं है, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है इसमें। इसमें क्या करना है, बी है, वी है, वी के बाद क्या आ जाता है दोस्तों, तो वी, वी के बाद आता है डब्लू, ठीक है? क्योंकि एक प्लस करना है, वी एक प्लस करेंगे डब्लू आ जाएगा, ई के बाद एक प्लस करेंगे तो एफ आ जाएगा, और, और यहाँ पर क्या है एल, तो एल के बाद एक, एक प्लस कर देंगे एल में तो क्या आ जाएगा दोस्तों, एल के बाद आता है एम, तो एम आ जाएगा, ई के बाद क्या आ जाता है फिर एफ आ जाता है, एल के बाद क्या आ जाता है दोस्तों फिर एम आ जाता है। तो हमारा ए आंसर बन गया। तो दोस्तों ये है डब्लू, तो दोस्तों ये क्या है W F M F M, तो हम यहाँ पर देख लेंगे, यहाँ पर डब्लू एफ एम नहीं है, यहाँ पर भी डब्लू है नहीं, तो यहाँ पर डब्लू है, तो इसमें एक सौ चेक कर लेते हैं W F M F M. तो दोस्तों ये option number C is the right answer आ जाएगा दोस्तों हमारा, कि यहाँ पर भी दिया गया है W F M F M. तो दोस्तों ये क्वेश्चन इस प्रकार से निकल आएगा। चल दोस्तों ये है, ये रहा आज का अंतिम प्रश्न, और आपको एक कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना है दोस्तों कि इसका आंसर क्या आएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब अवश्य करना अपने फ्रेंड्स ग्रुप में। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये, अ, ये जो, अ, प्रश्न है दोस्तों, ये जो वीडियो है ये फर्स्ट वीडियो है, इसका सेकंड वीडियो ज़रूर आएगा आपके पास, और दोस्तों उसको, अ, देखना ना भूलिएगा दोस्तों। उसमें बताए जाएंगे आगे के कि हम, अ, जो भी वर्णमाला में जो भी प्रॉब्लम फेस करते हैं हम, या फिर कोडिंग डिकोडिंग को, अ, वर्णमाला पैटर्न और उसके अदर पैटर्न जो आते हैं वो भी आपके पैटर्न।